tripoli जस्ट अभी हम एंटर कर गए और पीछे भी एक चेक पॉइंट था जिधर खड़े थे फौजी, पर उन्होंने भी रोका नहीं हमें, दूर से इशारा कर दिया जाओ। 2-3 गाड़ियाँ थी उधर ऊपर रोड ब्लॉक करके खड़े थे वो। रूल्स बेसिकली वही है जो पूरे lebanon में है, पर यहाँ पे लोग बस फॉलो नहीं करते, इस वजह से मैं यहाँ पे आया। ये यहाँ का एक पेट्रोल पंप है। पेट्रोल का यहाँ पे रेट की अगर हम बात करें तो लगभग 1 litre.
Should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
Hello everyone, welcome to my channel. अभी जैसा कि आप सभी लोग जानते हो मैं beirut में हूँ, lebanon में, और पिछले 10-12 दिनों से मैं अपने होटल के अंदर ही बंद था, इसी कमरे में। आप सभी लोगों को मैंने बताया था कि यहाँ पे एक कर्फ्यू लगा हुआ है जिसके तहत आप पूरे दिन में, चाहे दिन हो चाहे रात हो, चाहे मंडे हो चाहे संडे हो, किसी भी दिन किसी भी टाइम आप अपने घर से, अपने होटल से, अपने कमरे से बाहर नहीं निकल सकते। और चाहे आपको ग्रोसरीज लेने जाना है, चाहे आपको दवाई लेने जाना है, सब कुछ बैंड है, कहीं भी जाना अलाउड नहीं है। तो बहुत ही स्ट्रिक्ट कर्फ्यू lebanon में लगा हुआ है। यहाँ पे कोविड के केसेस आउट ऑफ कंट्रोल हो गए थे, तो सरकार को काफ़ी स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने पड़े। तो पिछले 10-12 दिनों से मैं इस रूम में ही लॉक था, ज़्यादा से ज़्यादा होटल में नीचे चला जाता था खाना खाने। डिलीवरीज हो रही है, ज़ोमैटो वगैरह से कुछ ऑर्डर आप कर सकते हो, पर कभी कभी तो वो आता ही नहीं है, कभी आता है तो 4-5-6 घंटे बाद आता है, तो सर्टेन नहीं है कि आपका खाना आएगा या नहीं आएगा। तो मैंने कुछ ग्रोसरीज लेके रखी थी, दूध वगैरह, और उससे काम चल रहा था। बाकी यूजुअली मैं 2 दिन का एक साथ ऑर्डर कर देता था, नहीं आता था खाना अगर तो अगले दिन दोबारा कर देता था। अभी क्योंकि मैं काफ़ी परेशान हो गया था अंदर रह रह के, मैं beirut से निकल रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ tripoli. tripoli lebanon के नॉर्थ में एक जगह है, उधर वो फेमस है स्वीट्स के लिए अपनी और खाने के लिए। मेरा प्लान था उधर जाने का पहले भी, पर अभी जैसा मेरे को पता चला है वहाँ पे जो रूल्स है कर्फ्यू के वो फॉलो नहीं किए जा रहे, लोग खुलेआम घूम रहे हैं और सब कुछ मोस्टली चीज़ें खुली है। तो मैंने सोचा क्यों ना कमरे में अंदर बंद रहने से अच्छा मैं उधर चला जाऊँ और कुछ ना कुछ उधर कर लूँ। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं वहाँ कैसे जाऊँगा क्योंकि सब कुछ तो बंद है, पर मैंने एक परमिट लिया है, परमिट मैं आपको वीडियो में दिखा दूँगा। मेरे को परमिट मिल गया वहाँ जाने का और अभी बस मैं निकल रहा हूँ। मैंने बस खाना ऑर्डर किया था ज़ोमैटो से, वो आ गया लकीली 1 घंटे के अंदर। क्योंकि यहाँ पे इकोनॉमिकल क्राइसिस चल रहा है उस वजह से इनकी करेंसी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है। तो मैंने ये एक चिकन सैंडविच शौरमा टाइप और एक फ्राइज़ का सैंडविच, वो भी शौरमा टाइप होता है, वो ऑर्डर किया था। ये टोटल आया मेरा 22,000 लेबनीज़ पाउंड में। आपको ये बहुत ज़्यादा लग रहे होंगे, पर इंडिया की करेंसी में बात करें तो लगभग 200 रुपये बनते हैं, क्योंकि डॉलर का रेट यहाँ पे बहुत ज़्यादा गिर चुका है, डॉलर टू लेबनीज़ पाउंड। और लगभग 200 रुपये में 2 लार्ज सैंडविचेज है, मतलब ये पूरा भी नहीं खाया जाता। तो that's it, अभी मैं निकलता हूँ खा के नीचे और आपको मैं मेरा रास्ता दिखाऊंगा यहाँ से tripoli का, कैसे कर्फ्यू के अंदर, लॉकडाउन के अंदर beirut से मैं tripoli जाता हूँ। मैंने एक टैक्सी करी है और टैक्सी को लगभग 1 लाख लेबनीज़ पाउंड देने हैं, जो कि इंडिया के बनते हैं लगभग 13-14 डॉलर होंगे शायद, इंडिया के 900 950 रुपये।
तो अभी बस मैं खा के निकलता हूँ, आपको रास्ता दिखाऊंगा, tripoli दिखाऊंगा, beirut की सड़कें दिखाऊंगा। वो साइड में जो आप देख रहे हैं डिस्ट्रक्शन सी थोड़ी, वो सब इधर ब्लास्ट में जो अगस्त 2020 में ब्लास्ट हुआ था beirut में, वो सब उससे हुआ हुआ है। और ये होटल भी तबाह हो गया था, दोबारा बनाया गया है काफ़ी हद तक ये होटल।
फ़िलहाल मैं चल पड़ा हूँ beirut से tripoli की तरफ। मैंने स्पेशल परमिशन ले ली थी ट्रैवल करने के लिए, tripoli जाने के लिए। और जो रास्ता है वो बहुत ही सुंदर बताते हैं। लगभग 90 किलोमीटर का रास्ता है beirut से tripoli तक का, जिसमें एक तरफ तो पूरे रास्ते में समुद्र है और दूसरी तरफ कहीं छोटी छोटी पहाड़ियाँ या फिर बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स। ये जो टूटा हुआ स्ट्रक्चर अभी आप देख पा रहे होगे, ये पहले ऑडी की गाड़ियों का शोरूम होया करता था। और जैसा कि मैंने मेरी लास्ट वीडियो में ही बताया था, पिछले साल हुए beirut के ब्लास्ट में ये तबाह हो गया था। बीच बीच में आप ऐसी काफ़ी बिल्डिंग्स या स्ट्रक्चर्स देख पाएंगे जो या तो थोड़े डिस्ट्रॉय हो चुके हैं या फिर रिबिल्ट होने लग रहे हैं।
beirut से tripoli के लिए और परमिशन मैंने ले ली थी।
इसका कारण यही है कि पिछले साल ब्लास्ट के कारण वो डिस्ट्रॉय हो गए थे। काफ़ी अच्छी गाड़ी है, मर्सिडीज़ बेंज की है, और जो गाड़ी चला रहे हैं वो भी काफ़ी अच्छे इंसान है, जो हमारे ड्राइवर है।
काफ़ी अच्छी गाड़ी है, मर्सिडीज बेंज है और ड्राइवर है वो भी काफ़ी अच्छे हैं।
मैं आंखें नहीं हटा पा रहा, इतने सुंदर नज़ारे। पता नहीं हम सबको इन कंट्रीज़ के बारे में क्यों नहीं पता और हम क्यों इधर नहीं ट्रैवल करते Indians. It's amazing, like I can not take my eyes off. हद से ज़्यादा खूबसूरत रास्ता है, 90 किलोमीटर का रास्ता है beirut से tripoli का। पता ही नहीं चला कब कैसे रास्ता गुजर गया, इतना सुंदर रास्ता है। इतना सुंदर तो स्विट्ज़रलैंड भी नहीं था। मेरे को टर्की काफ़ी सुंदर लगता है, स्विट्ज़रलैंड भी ऑब्वियसली हम सबको पता है काफ़ी सुंदर है, पर इतना सुंदर तो वो भी नहीं था। अमेजिंग, आप नज़ारे देखिए एक बार।
What fort is it?
أنا مسيلحة.
Anamse.
Name مسيلحة.
All right. Beautiful.
This old fort.
Uh-huh.
Yeah.
We're in bathroom right now or is it Byblos?
شكا.
Shika.
شكا, yeah.
Tamam. Although curfew है पर फिर भी एक दो गाड़ियाँ मतलब रास्ते में देखने को मिल रही थी, ऐसा नहीं था कि कोई गाड़ी है ही नहीं। कुछ गाड़ियाँ है सड़क पे देखने को मिल रही है, पता नहीं वो सारे परमिट के साथ ही ट्रैवल कर रहे होंगे या फिर बैंक्स की होगी या फिर किसी चीज़ की। हमें रास्ते में सिर्फ एक जगह रोका, उसके अलावा कहीं पे भी नहीं रोका। अब हम ऑलमोस्ट tripoli एंटर करने वाले हैं। एक जगह सिक्योरिटी चेक पॉइंट आया था और उन्होंने भी परमिट चेक नहीं किया, उन्होंने रोका गाड़ी में, मेरे को देखा, जो गाड़ी चला रहे थे उन्हें देखा और उसके बाद बोले जाओ, उन्होंने परमिट चेक नहीं किया। तो ऐसी कोई दिक्कत अभी तक नहीं हुई, काफ़ी स्मूथली ईजीली उधर से मैं इधर आ गया और इसके लिए जो मेरे को पे करना है वो है लगभग 1 लाख लेबनीज पाउंड, जो कि इंडिया की करेंसी के बनते हैं लगभग 900 रुपये। तो क्योंकि इनकी करेंसी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है, इसलिए टूरिस्ट के लिए जो कि यूएस डॉलर्स लेके आते हैं उनके लिए काफ़ी सस्ता है इस टाइम lebanon. ऑल्दो अभी बेस्ट टाइम नहीं आने का क्योंकि सारी चीज़ें बंद है, पर हाँ अगर आप 1-2 महीने बाद आओ तो I am pretty sure this is the best place in the world. और 900 रुपये में आप मर्सिडीज़ बेंच में 90 किलोमीटर का सफ़र इतने सुंदर रास्ते में कर रहे हो। मेरे हिसाब से मेरी लाइफ की सबसे अच्छी इन्वेस्टमेंट थी ये जो 900 रुपये है। इससे सुंदर सफ़र मैंने कभी नहीं देखा, और वो भी इतनी अच्छी सड़कों में और अच्छी गाड़ी में। Amazing, I have no words, this is so beautiful. Tripoli just अभी हम एंटर कर गए और पीछे भी एक चेक पॉइंट था जिधर खड़े थे फौजी, पर उन्होंने भी रोका नहीं हमें, दूर से इशारा कर दिया जाओ। 2-3 गाड़ियाँ थी उधर ऊपर रोड ब्लॉक करके खड़े थे वो, पर हमें जाने दिया। और इधर काफ़ी गाड़ियाँ दिख रही है tripoli में सरप्राइजिंगली। tripoli में मेरा आने का मकसद यही था कि यहाँ पे <laughs> रूल्स इतने ज़्यादा सख्त नहीं है।
In 100 meters, turn right.
Rules basically वही है जो पूरे lebanon में है, पर यहाँ पे लोग बस फॉलो नहीं करते, तो <laughs> थोड़ी सी ज़्यादा आज़ादी यहाँ पे मिल जाएगी, इस वजह से मैं यहाँ पे आया। ये यहाँ का एक पेट्रोल पंप है। पेट्रोल का यहाँ पे रेट की अगर हम बात करें तो लगभग 1 लीटर $1 से कम का है।
Continue for 4 kilometers.
और आप डायरेक्टली कन्वर्ट करें तो वही इंडिया जैसा रेट बनता है, ऑलमोस्ट इंडिया से थोड़ा ही सस्ता। लेकिन क्योंकि यहाँ पे डॉलर के रेट इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं तो इनकी करेंसी में जब हम कन्वर्ट कराते हैं, वैसे तो $1 1500 लेबनीज पाउंड का होता है, पर अभी वो ऑलमोस्ट 9000 तक पहुँच चुका है। तो 1 लीटर तेल लगभग आप हिसाब लगा लो इंडिया के 10-15 रुपये का पड़ रहा है फ़िलहाल इस टाइम। लेकिन वो सिर्फ टूरिस्ट के लिए है जिनके पास यूएस डॉलर्स है और वो यूएस डॉलर्स को लेबनीज पाउंड में कन्वर्ट करा रहे हैं, उनके लिए नहीं जो इधर लेबनीज पाउंड में ही कमा रहे हैं और उसी में खर्च रहे हैं।
तो ये है tripoli. होटल से हम लगभग अभी 5 किलोमीटर दूर है और सब कुछ तो नहीं खुला, दुकानें वगैरह, पर सब कुछ बंद भी नहीं है। beirut से काफ़ी अच्छी लग रही है यहाँ की हालात, क्योंकि ये ब्लास्ट की साइड से काफ़ी दूर था तो इसको ब्लास्ट से भी कोई इफेक्ट नहीं हुआ इतना, और शायद कोविड के केसेस भी यहाँ पे कम है, लोग भी इतना रूल्स को नहीं मान रहे। tripoli में मोस्टली मुस्लिम मेजोरिटी है, जबकि beirut में मुस्लिम क्रिश्चियंस ऑलमोस्ट बराबर से ही है।
Take the next left onto Huria, then turn right.
Our road is closed.
Road is closed.
Yeah.
काफ़ी सड़कें इधर बंद कर रखी है जिसकी वजह से रास्ता मिलना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, पर गलियों में से निकाल रहे हैं हम गाड़ी, देखते हैं पहुंच जाएंगे। खैर है तो कुछ ही मीटर दूर, हम 500-600 मीटर दूर है जस्ट जो मैंने होटल कराया उससे। और भीड़ काफ़ी यहाँ पे, काफ़ी चीज़ें खुली है, लगभग खाने की तो सारी चीज़ें खुली है, बाकी दुकानें बंद है। थोड़ा डेवलप्ड कम है beirut के कंपैरिजन में, पर अच्छा है, इंटरेस्टिंग है।
In 200 meters at the
आप लोग ये शहर की थोड़ी बहुत गंदगी देख के मत सोचना कि <laughs> ये सुंदर नहीं है देश। हर जगह शहर के बीचों बीच गंदे एरियाज होते ही, शहर का एकदम सेंटर है, जिस तरह अपनी पुरानी दिल्ली है। इसका मतलब ये नहीं है कि पूरा भारत बदसूरत हो गया या फिर भीड़ भड़ाके वाला हो गया या फिर कूड़े कचरे वाला हो गया। Is it open? जो टैक्सी के पैसे मैंने दिए थे वो दिए थे मैंने 1 लाख लेबनीज पाउंड। ये नोट थोड़ा पुराना है, नया दिखाना चाहिए था आपको। चलो कोई नहीं, आपको सुन के लग रहा होगा बहुत ज़्यादा है, पर ये इंडिया के लगभग 900 950 रुपये सिर्फ अभी प्रेजेंट के एक्सचेंज रेट्स के मुताबिक, जिस रेट से मैंने एक्सचेंज कराया है। ये वो गेस्ट हाउस है जिधर मैं रुकने वाला हूँ, और एंट्रेंस इसकी थोड़ी सी बेकार है, सड़क से साइड में हटके पतली सी ये गली है, कोई बहुत साफ़ सुथरी गली तो नहीं है, पर गेस्ट हाउस की मैंने फ़ोटोज़ देखी थी गूगल पे तो ठीक लग रहा था। लगभग $10 का एक रात में एक कमरा है, प्राइवेट रूम। मैंने बुक नहीं कराया अभी तक, पर बस फ़ोन करके कहा था कि मैं आऊँगा। इसमें प्राइवेट रूम है, मेरा बाथरूम जो है वो शेड है, पर गेस्ट हाउस में और कोई नहीं, इन्होंने कहा था, तो बोले कि आप अकेले ही यूज़ करोगे बाथरूम भी जो है। तो ये गेस्ट हाउस है, जस्ट अभी गेस्ट हाउस में मैंने एंटर किया है। ये एक टीवी है और ये कुछ ड्रॉर से है, लॉकर से है, कुछ सीनरीज, और ये मेन एरिया है यहाँ का, रिसेप्शन जिसे आप कह सकते हैं। यहाँ पे मेरे से $10 एक रात के, तो मैंने $25 दे दी क्योंकि मैं 2-3 रात तो मिनिमम रुकने वाला हूँ। यूएसडी आप एक्सचेंज भी करा सकते हो, यहाँ पे एक्सचेंज रेट है $1 पे 9000 लेबनीज पाउंड, और जबकि beirut में जिस रेट पे मैंने कराए थे वो कभी 8000 कभी 8650 इस रेट्स पे होते थे, तो यहाँ पे तो और भी ज़्यादा है। वाईफाई है और फर्स्ट एड बॉक्स वगैरह, यहाँ पे कॉफ़ी मशीन है, माइक्रोवेव है, पानी पीने के लिए ये लगा हुआ है एक्वागार्ड। और उधर चले तो ये बाथरूम का एरिया है सारा, इधर वॉशिंग मशीन है और ये छोटा टॉयलेट है, पीछे शावर है, इधर भी टॉयलेट है एक, और ये सिर्फ शावर है साइड में सेपरेटली। तो क्योंकि गेस्ट हाउस में और कोई नहीं है तो शावर जी थोड़े खुले हैं तो ये यूज़ कर सकते हैं, टॉयलेट के लिए ये इधर यूज़ कर सकते हैं। इधर एक ये फ्रिज भी है, अपना कुछ सामान रखना हो तो, और ये छोटी सी किचन आप इसे कह सकते हो, कुछ कुक करना हो तो। एक सिलेंडर है और ये शायद गैस स्टोव है। हाँ जी, ये कुछ बार कोड्स दिए हुए हैं जिनको स्कैन करके आप सिटी के बारे में जान सकते हो और कुछ डिस्कवर कर सकते हो, कहीं घूमने जाना हो तो। अच्छी चीज़ क्या है, यहाँ पे बाहर साइकिल भी है, आप साइकिल भी पूरे दिन के लिए $5 में रेंट कर सकते हो, जो खड़ी है। 1 घंटे के लिए $1, पूरे दिन के लिए $5। तो काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मेरे को, काफ़ी अच्छा गेस्ट हाउस लगा। रूम मैंने शायद आपको दिखाया नहीं, रूम और दिखा देता हूँ। ये रूम है, वैसे तो ये शेयर्ड रूम है, पर क्योंकि मैं अकेला हूँ तो मैं अकेला ही सोने वाला हूँ इसमें। एक्सटेंशन बोर्ड भी इन्होंने मेरे को दे दिया। काफ़ी सुंदर एक कारपेट है, एक छोटा सा डेस्क है, चेयर है। ये खिड़की है, पर इधर मेरे को नहीं लगता कि बाहर सिटी का कुछ नज़ारा होगा, पीछे गली का ही नज़ारा है शायद। ये जैकेट वगैरह टांगने के लिए है और इधर एक अलमारी है जिसके अंदर हैंगर्स है, नीचे एक हीटर है और टॉवल वगैरह है। रूम नंबर है 3 और जगह का नाम है सीड गेस्ट हाउस। जगह मैंने आपको दिखा दी जिधर मैं रुकने वाला हूँ। I think $10 में लगभग इंडिया के 700 750 रुपये में काफ़ी अच्छी डील है और काफ़ी अच्छी जगह है रुकने के लिए। अच्छी बात क्या लगी कि यहाँ पे सब कुछ खुला है बाहर, मैंने आपको दिखाया। अभी मैंने इनसे ही पूछा कि किस टाइम तक मैं बाहर जा सकता हूँ, बोले कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे खाने पीने के लिए जब भी जाना हो जाओ, पर 7-8 बजे के बाद रेस्टोरेंट्स बंद होने लग जाते हैं, तो उसके बाद कोई फ़ायदा नहीं है। अभी लगभग 4:45 हुए और थोड़ी देर मैं नीचे घूम आता हूँ, कुछ देखता हूँ, खाने पीने का होगा तो ले आऊँगा या फिर थोड़ा एक्सप्लोर करके आता हूँ। ये थी मेरी आज की वीडियो। इसमें मैंने आपको दिखाया beirut से लेकर tripoli तक का सफ़र कर्फ्यू के अंदर, और दिखाया beirut में क्या हालात थे, tripoli में क्या हालात है। मैंने आपको सफ़र की सुंदरता भी दिखाई, कितना सुंदर lebanon है, और ये सब चीज़ें मैंने आपको दिखाई। And I think it's one of the most underrated countries in the world. बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और क्योंकि अभी इधर इकोनॉमिकल क्राइसिस है तो टूरिस्ट के लिए बहुत ज़्यादा चीप है। ऑल्दो यहाँ के जो लोग हैं उनको काफ़ी सफ़र करना पड़ रहा है, क्योंकि जो लेबनीज पाउंड्स में कमाते हैं उनके लिए चीज़ें थोड़ी महंगी होती जा रही है। तो I hope कि टाइम जल्दी ख़त्म होगा और उन लोगों को भी राहत मिलेगी और टूरिस्ट के लिए भी एक अच्छी जगह बनेगी। शुक्रान। तो मैं भी यहाँ पे कमरे में हूँ और अभी बैठा था और मेरे को बाहर से काफ़ी अजीब अजीब आवाज़ें सुनाई दे रही है, जैसे कि लोग लड़ रहे, झगड़ रहे, प्रोटेस्ट कर रहे, पता नहीं क्या। तो मैं जस्ट अभी बाहर जाके देखता हूँ क्या हो रहा है और आपको दिखाता हूँ वीडियो बना पाए तो।
जस्ट अभी वो सभी लोग चले गए यहाँ से। सड़कों पे गमले वगैरह फोड़े और ये टायर वगैरह आप शायद देख सकते हो, टायर वगैरह रख के सड़कें ब्लॉक करी, तोड़ फोड़ करी। पता नहीं क्या मोटिव है इन लोगों का। यहाँ पे प्रोटेस्ट तो चल रहे हैं काफ़ी टाइम से lebanon में, पर tripoli में तो ऐसा कुछ कर्फ्यू लॉकडाउन भी कोई लोग फॉलो नहीं कर रहे, तो पता नहीं अभी इनको किस चीज़ से प्रॉब्लम है जो लोग ऐसे प्रोटेस्ट कर रहे हैं इतने गलत तरीके से।
तो ये थे नज़ारे कुछ बाहर के जो आपने देखे। मेरे कमरे की हालत थोड़ी ख़राब है, पता नहीं मेरे को ये किस वजह से कर रहे थे लोग कल, या फिर अभी पूछता हूँ मैं किसी से, रीज़न पता चलता है तो। पर ये बहुत गलत तरीका था, इतने वॉलेंटली अगर आप प्रोटेस्ट कर रहे हो तो ठीक नहीं है। पर अब मैं कौन होता हूँ बोलने वाला, इनका देश है, इनकी प्रॉब्लम्स है, क्या पता इनके लिए यही सही तरीका और इन्होंने शायद आसान तरीके पहले अपना के देख लियो और <laughs> पता नहीं जो भी था। मैंने आपको छोटी सी क्लिप दिखाई कैसे यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा था या फिर जो भी हो रहा था, गमले फोड़े जा रहे थे, सड़कें ब्लॉक की जा रही थी, टायर फेंके जा रहे थे, शोर मचाया जा रहा था, अल्लाहू अकबर अल्लाहू अकबर के नारे लगाए जा रहे थे। तो पता नहीं यहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी काफ़ी बड़ी है tripoli में। I don't know if it has anything to do with the religion और विद the government और with the curfew, with the lockdown, I am not sure क्या रीज़न था, पता चलता है तो मैं अगली वीडियो में बता दूंगा। पर <laughs> ये छोटी सी वीडियो थी, कुछ अच्छा लगने वाला तो इस वीडियो में है नहीं, पर फिर भी इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए थी। Alright then, good bye, take care, अपना ध्यान रखिए सभी और तरीके से प्रोटेस्ट कीजिए।